मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ। प्रभु ने हम प्रत्येक को एक बार फिर इकट्ठा होने का एक मौका दिया। आइए हम प्रार्थना करते हैं, प्रार्थना कर कर हम शुरू करते हैं। स्वर्गीय पिता प्रभु जी, हम आपको धन्यवाद देते हैं पिता। हम प्रत्येक को प्रभु एक बार फिर अपने चरणों में आने के लिए आपने मदद किया पिता। आपके वचन को जब हम सीखने के लिए जा रहे हैं प्रभु, हम नम्रता के साथ आपके चरणों में आते हैं। प्रभु आप हम एक एक को अपना वचन खोल कर दें, समझने के लिए सहायता करें प्रभु। हम एक एक से आप बात करें पिता। आए के सारे समय को हम आपके हाथ में सौंपते हैं। सारा आदर महिमा केवल हम आपको देते हैं। प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। हम लोग बीते समय में यूहन्ना रचित सुसमाचार से उसका पंद्रहवां अध्याय उसका सत्रह से पच्चीस तक हम लोग अध्ययन कर रहे थे और उसे देखते हुए हमने कलीसिया के इतिहास को हम लोग देख रहे थे कि प्रभु यीशु की कही हुई बातें किस प्रकार कलीसिया में लोग अपने आप को फिर अ, कलीसिया किस सतावट से गई, है ना। जब आज के समय को देखते हैं, कई बार लोग आराम के जीवन को देखते हैं, लेकिन परमेश्वर के वचन में जब हम पढ़ते हैं तो कलीसिया प्रभु यीशु ने जो बोला उसके अनुसार पहली सदी की कलीसिया कितने दुख से, कितने सतावट से गई। परमेश्वर के वचन में मैं चाहूँगा एक बार फिर हम इस आयत को पढ़ें। अ, उसका सत्रह से लेकर पच्चीस में हम देखते हैं। इन बातों की आज्ञा मैं तुम्हें इसलिए देता हूँ कि तुम एक दूसरे से प्रेम रखो। यदि संसार तुमसे बैर रखता है तो तुम जानते हो कि उसने तुमसे पहले मुझसे बैर रखा। यदि तुम संसार के होते तो संसार अपनों से प्रेम रखता, परंतु इस कारण कि तुम संसार के नहीं वरन मैंने तुम्हें संसार में से चुन लिया है, इसीलिए संसार तुमसे बैर रखता है। जो बात मैंने तुमसे कही थी, दास अपने स्वामी से बड़ा नहीं होता, उसको याद रखो। यदि उन्होंने मुझे सताया तो तुम्हें भी सताएँगे, यदि उन्होंने मेरी बात मानी तो तुम्हारी भी मानेंगे। परंतु ये सब कुछ वे मेरे नाम के कारण तुम्हारे साथ करेंगे, क्योंकि वो मेरे भेजने वाले को नहीं जानते। यदि मैं ना आता और उनसे बातें ना करता तो वे पापी ना ठहरते, परंतु अब उन्हें उनके पाप के लिए कोई बहाना नहीं। जो मुझसे बैर रखता है वो मेरे पिता से भी बैर रखता है। यदि मैं उनमें वे काम ना करता जो और किसी ने नहीं किए तो वे पापी नहीं ठहरते, परंतु अब तो उन्होंने मुझे और मेरे पिता दोनों को देखा और दोनों से बैर किया। ये इसलिए हुआ कि वो वचन पूरा हो जो उनकी व्यवस्था में लिखा है, उन्होंने मुझसे व्यर्थ बैर किया।
हम देखते हैं कि कलीसिया से भी जैसे प्रभु यीशु मसीह को लोगों ने बैर किया, है ना, नफरत किया, व्यर्थ में। प्रभु ने बोला जैसे मुझे सताया गया वो तुम्हें भी सताएँगे। और हम कलीसिया के इतिहास को पिछली बार देख रहे थे कि कलीसिया पिन्तेकुस्त के दिन से ही जैसे ही सुसमाचार की सेवा होने लगी, अद्भुत काम किए हुए जेल में डाले जा रहे हैं, है ना, किस पत्थरवा कर कर जान से मार डाले, तलवार से मार डाले जा रहे हैं। फिर हमने देखा पौलुस भी जैसे ही विश्वास में आया, पहले सताने वाला था, लेकिन जैसे ही विश्वास में आया, हमने उसके पूरे जीवन को देखा कि किस तरीके से उसने प्रभु के लिए दुख सहा, सताव सहा। संसार की दृष्टि में देखें तो उनके, उनको क्या मिल रहा है बदले में? संसार की दृष्टि में तो ये तो मूर्ख हैं जो मारे मारे भाग रहे हैं, है ना, जो कहीं के नहीं रह रहे, कहीं ना इज्जत है ना कुछ है, लेकिन प्रभु के कारण वो दुख उठा रहे थे। और दुख उठाने के कारण दुखी नहीं थे, बल्कि वचन में हम पढ़ते हैं वो आनंदित थे कि हमें प्रभु के कारण दुख सहने का सौभाग्य मिल गया। सचमुच पहली सदी की कलीसिया के लोगों की सोच और आज वर्तमान में अगर हम देखें, हम थोड़ा सा दुख, थोड़ी सी तंगी, थोड़ी सी हमारी आवश्यकताएँ जब पूरी नहीं होती, कितनी बार हमारे अंदर से बुड़बुड़ाना निकलता है। मैं चाहूँगा आगे भी हम थोड़ा और कलीसिया के इतिहास को हम देखें। रोमी साम्राज्य में मसीह बनना एक गैर कानूनी बन चुका था। स्थिति ऐसी हो चुकी थी, आपको मालूम है, जैसे पौलुस अपने पौलुस का जीवन बदलने से पहले, मस, उसका मसीह में आने से पहले, है ना, वो प्रभु के लोगों को क्या समझता था कि ये मसीह विरोधी हैं, है ना। मसीह विरोधी कर कर, मसीह विरोधी बोलने का अर्थ परमेश्वर के विरोधी, ये झूठे धर्म है, गलत शिक्षा फैलाने वाले हैं, ऐसे कर कर पौलुस समझता था पहले। ऐसे ही यहूदी लोग भी समझते थे। और प्रभु को सताने के कारण, है ना, वो प्रभु को सताना और परमेश्वर के लोगों को सताना उनकी नज़र में क्या था, आपको मालूम है, प्रभु यीशु मसीह खुद बोलता है यूहन्ना सोलह का दो में, वे तुम्हें आराधनालयों में से निकाल देंगे, वरन वो समय आता है कि जो कोई तुम्हें मार डालेगा वो समझेगा कि मैं परमेश्वर की सेवा करता हूं।
पौलुस भी जब मसीह लोगों को सता रहा था, वो क्या समझ रहा था? वो ये सोच रहा था कि मैं परमेश्वर की सेवा कर रहा हूँ। और ऐसे ही जब मसीहों पर जब सताव आ रहा था, तब सताने वाले क्या सोचकर सता रहे थे कि हम परमेश्वर की सेवा कर रहे हैं, हम गलत शिक्षा देने वालों को हम दूर कर रहे हैं, जबकि उन्हें इस सच्चाई का कुछ पता नहीं था। लेकिन आपको मालूम है, समय के साथ साथ यहूदी अगुवों को ये डर सताने लगा कि ये मसीह लोग जो प्रभु यीशु के प्रति इतना, बोलते ना, इतना निष्ठावान है, ऐसा ना हो कि ये सम्राट कैसर जो रोमी हुकूमत का है, ये उनको उकसा दे और पूरे देश पर रोमी साम्राज्य का प्रकोप पूरे देश को झेलना पड़े। ऐसा ना हो कर कर उन्हें डर था। रोमी लोग मसीह लोगों को अनेक कारणों से सताते थे, लेकिन सबसे पहले मसीह लोगों को रोमी लोग ये सोचते थे कि ये यहूदी लोग ही हैं, ये यहूदी लोगों का ही समुदाय है, है ना। वो यहूदी और मसीहत में अलग कर कर नहीं देखते थे शुरुआत में। तो जब बीच में जब समस्या खड़ी हुई, यहूदी लोग रोमी हाकिम के पास जब मसीह लोगों को लाए, पौलुस को लेकर आए, तो उन्होंने ये कहकर रफा दफा कर दिया था कि ये यहूदी लोगों का आंतरिक मामला है कर कर, है ना, ऐसे बोलकर, जो कि आप प्रेरितों का अठारहवां अध्याय में पढ़ सकते हैं। लेकिन जैस लेकिन धीरे धीरे जब यहूदी और मसीह लोगों के बीच का तनाव जब बढ़ने लगा, है ना, तो और अन्य जाति लोग जब कलीसिया में जुड़ने लगे, तब रोमी लोगों को समझ में आने लगा कि नहीं, ये मसीह लोग यहूदी लोगों से अलग है, ये उनके जैसे नहीं है, ये उनमें से एक नहीं है। और तब जाकर उन्होंने मसीहत को गैर कानूनी कर कर घोषित कर दिया, है ना, गैर कानूनी कर कर घोषित कर दिया। और तब से किन किन प्रकारों से रोमी हुकूमत उन्हें प्रताड़ित कर रही थी मसीह लोगों को, वो बात हम देख सकते हैं। सबसे पहला था वो राजनीतिक दृष्टिकोण से या राजनीतिक कारणों से वो मसीह लोगों को सताते थे, जिसमें मसीह मसीह लोगों को जब देखते थे तो मसीह लोग कैसर से भी ऊपर यीशु मसीह के प्रति वो निष्ठावान थे, है ना, कैसर से भी ऊपर। तो ये बात उनको डर लगता था, रोमी लोगों को लगता था कहीं ये देशद्रोह तो नहीं है, ये गद्दार तो नहीं है, हाँ, क्योंकि ये लोग करते क्या थे, अपने रोमी हुकूमत में अपना देश के प्रति वफादारी, अपने सम्राट के प्रति वफादारी को कैसे दिखाते थे? ये अपने देश और धर्म दोनों को एक जोड़कर चलते थे। और इनका नियम था कि जो हर एक व्यक्ति ने रोमा देवी की पूजा करनी है और और सम्राट की पूजा करनी है, है ना? उसी से आ, माना जाएगा कि वो व्यक्ति देश के प्रति वफादार है। लेकिन जो ऐसा नहीं करेगा उसे गद्दार समझा जाएगा। लेकिन मसीह लोग ना तो रोमा देवी जो रोम के देवी है और ना ही सम्राट की पूजा करते थे। वो बोलते थे केवल और केवल हम एक ही परमेश्वर अपने प्रभु यीशु के आगे ही दंडवत करेंगे। तो इस कारण उन्हें गद्दार समझा जाने लगा और उन्हें ऐसे कर कर सताया जाने लगा कि ये लोग गद्दार हैं कर कर। ना सिर्फ इतना ही, आपको मालूम है प्रभु यीशु के चेले और मसीह लोग जगह जगह जाकर परमेश्वर के राज्य का प्रचार करते थे। ये बात भी रोमी लोगों को भय लेकर आता था कि ये सोचते थे कहीं ऐसा तो नहीं ये रोमी हुकूमत को पलट कर किसी और हुकूमत को लाने का प्रयास कर रहे हैं। तो ऐसे कर कर भी उन्हें गद्दार समझा जाता था और उन्हें प्रताड़ित किया जाता था, है ना। फिर उसके साथ साथ वो लोग समझते थे कि ये क्या पता ये षड्यंत्र रच रहे हो। तो इतना ज़्यादा सताव के बीच में मसीह लोग क्या करते थे, फिर गुप्त रूप से रात के समय में अपनी प्रार्थना सभा चलाते थे, सबके सामने नहीं, गुप्त रूप से रात के समय में। तो उस बात को भी रोमी लोग किस दृष्टि से देखते थे कि क्या पता ये रात में हमारे देश के प्रति आतंकवादी संगठनों से मिल, संगठनों के साथ मिलकर हमारे देश के प्रति गद्दारी का काम कर रहे हैं। तो आप देख सकते हैं किन किन प्रकारों से, ना सिर्फ इतना ही, मसीह लोग आमतौर पर रोमी फौज में अपने आप को भर्ती नहीं करते थे। तो ये सारे, मैं आपको बताता हूँ कितने सारे पहलू हैं। ये रोमी, रोमा देवी की पूजा नहीं कर रहे हैं, है ना, ये यीशु मसीह के प्रति निष्ठावान है। फिर हम देखते हैं ये परमेश्वर के राज्य का प्रचार करते हैं, है ना। फिर उसके बाद ये अकेले गुप्त रूप से रात के समय मिलकर प्रार्थना करते हैं। तो ये बहुत सारे ऐसे कार, राजनीतिक कारणों से भी मसीह लोगों को बहुत प्रताड़ित किया जाता था, बहुत सताया जाता था।
ये तो राजनीतिक है। आगे हम देखते हैं धार्मिक कारणों से, धार्मिक कारणों से भी वो सत, सताते थे। तो रोमी साम्राज्य में हर एक लोगों को अनुमति थी कि वो जिसको चाहे पूज सकते हैं, लेकिन हाँ शर्त है साथ में उन्हें रोमी देवताओं को भी पूजना होगा, बाकी आप जिनको चाहे पूज सकते हो। लेकिन मसीह लोग बोलते थे कि नहीं, हम केवल एकमात्र परमेश्वर को ही आराधना करेंगे। हाँ, हम केवल उद्धार पाने का केवल एक ही मार्ग है, स्वर्ग जाने का केवल एक ही मार्ग है। ना सिर्फ इतना, रोमी लोग जब देखते थे तो ये जिधर आराधना करते हैं वहां कोई मूर्ति भी नहीं है, अदृश्य परमेश्वर की आराधना करते हैं। तो ये सब देखकर वो बोलते थे ये नास्तिक लोग हैं, इनके आगे ना कोई मूर्ति है ना कुछ है, और हमारे आ, हम तो बोलते हैं सबको मानो, ये सबको नहीं मानते हैं, ये सिर्फ पता नहीं अपने ही किसी को मानते हैं जिसका कोई रूप नहीं है, कुछ है नहीं, मूर्ति नहीं है। तो ये सब बोलकर इनको सताया जाता था, इनके बारे में इनको बुरी तरह इनको प्रताड़ित किया जाता था। फिर ना सिर्फ इतना ही, आगे जब हम देखते हैं कि ये जो गुप्त रूप से जो प्रार्थना सभा चलाते थे रात के समय में, उसे भी ऐसे कर कर अफवाहें उनके बारे में फैलाते थे कि रात के समय गुप्त रूप में ये मसीह लोग गंदे काम करने के लिए जाते हैं, ये गंदे लोगों का समुदाय है। ऐसे कर कर इनके बारे में बहुत सी झूठी झूठी अफवाहें फैलाते थे। फिर उसके बाद आगे अगर देखें तो ये जब इकट्ठे होते हैं तो मसीह लोग जो प्रभु भोज में जो भाग लेते हैं, रोटी और दाखरस ना, जिसमें सबको अनुमति नहीं है, तो रोमी लोग बोलते थे ये ना इंसानों का मीट खाते हैं और इंसानों का खून पीते हैं अकेले अपनी सभाओं में। ऐसे कर कर इनको बहुत बुरी बुरी बातें इनके बारे में बोला जाता था, बहुत बुरी तरह इनको सताया जाता था। ना सिर्फ इतना, जैसे आप पौलुस की पत्रियों में देखेंगे कि मसीह लोग जब आपस में मिलते थे तो बोला जाता था पवित्र, ये आपस में पवित्र चुंबन से एक दूसरे को नमस्कार करते थे। आपस का प्रेम था, जब इतने सताव के बीच में एक दूसरे के प्रति प्रेम पवित्र चुंबन के साथ करते थे नमस्कार, तो उसे भी एक मुद्दा बनाकर झूठी अफवाहें फैलाने लगे कि ये लोग व्यभिचार करते हैं, ये उल्टे उल्टे गंदे गंदे काम करते हैं मिलकर, इनका धर्म ऐसा है, इनका धर्म वैसा है। बहुत सारी बातें हमने देखा राजनीतिक कारण से किस प्रकार मसीह लोगों को सताया जाता था, धार्मिक कारणों से किस प्रकार सताया जाता था, है ना। ना सिर्फ इतना ही, सामाजिक कारणों से भी हम देख सकते हैं। आपको अल में रोम साम्राज्य के समय में गुलाम बहुत रखे जाते थे। गुलामों का बेचने का काम होता था, बाजार होता था। तो मसीह लोग जब प्रचार करते थे तो बोलते थे परमेश्वर की नज़र में हर एक इंसान बराबर है, कोई छोटा कोई बड़ा, ये जात पात और धनवान और गरीब का कोई परमेश्वर की नज़र में भेद नहीं है, परमेश्वर कोई इसमें अंतर नहीं करता। तो धनवान लोगों को डर सताने लगा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारे गुलामों में बलवा हो जाए और हमारे लिए समस्या खड़ी हो जाए, क्योंकि इनकी शिक्षाएँ हैं कि सब मनुष्य एक समान है। इस कारण इनको सामाजिक तरीके से इनको सताया जाने लगा। फिर ना सिर्फ इतना ही, मसीह लोग बाहर के सामाजिक जीवन से अपने आप को अकेला रखते थे। कारण क्या है? कोई भी सामाजिक गतिविधि है तो उसमें देवी देवताओं की पूजा होना रोमी और बलि चढ़ाया जाना कंपलसरी था, चाहे वो मनोरंजन का ही क्यों ना हो। अपने आप को परमेश्वर के लिए अलग करने के लिए, अपने आप को पवित्र बनाए रखने के लिए, आप देखें मसीह लोग कितने दुखों से, कितने सतावटों से जा रहे गए थे। राजनीतिक कारण, धार्मिक कारण, सामाजिक कारण, ना सिर्फ इतना ही, आगे जब हम देखते हैं आर्थिक कारणों से भी मसीह लोगों को सताया जाता था। आर्थिक कारणों में अगर हम देखें तो सबसे पहला हम एक उदाहरण हम देख सकते हैं, पौलुस फिलिप्पी में जब था तो वहां पर एक दासी को, एक गुलाम को रखा गया था जो जिसमें दुष्टात्मा आती थी और भावी कहते थे, भविष्य बताती थी लोगों का, दुष्टात्मा थी। पौलुस ने जैसे ही उनको दुष्टात्मा से उस बहन को आजाद किया, है ना, उसको आज छुटकारा दिया, तो वहां के लोगों का गुस्सा भड़क उठा। इतना भड़क उठा कि उन्होंने पौलुस को और सिलास को खूब मरवाया, पिटवाया और जेल में डलवा दिया। क्यों? इन इन परमेश्वर के लोगों ने, इन मसीह लोगों ने हमारा धंधा बंद कर दिया, हमें आर्थिक रूप से नुकसान पहुंचा रहे हैं कर कर, ऐसे कर कर। ना सिर्फ इतना, मैं चाहूंगा प्रेरितों के काम 19वां अध्याय में एक बार हम देख सकते हैं, 19 का 23 से 27 में, प्रेरितों काम 19 का 23 से 27, यहाँ पे लिखा है, उस समय उस पंथ के विषय में बड़ा हुल्लड़ हुआ, क्योंकि देमेत्रियुस नाम का एक सुनार अर्तिमिस के चांदी के मंदिर बनवाकर कारीगरों को बहुत काम दिलाया करता था।
उसने उनको और ऐसी ही वस्तुओं के कारीगरों को इकट्ठा करके कहा, हे मनुष्यों, तुम जानते हो कि इस काम में हमें कितना धन मिलता है। तुम देखते और सुनते हो कि केवल इफिसुस ही में नहीं परंतु सारे आसिया में यह कहकर इस पौलुस ने बहुत से लोगों को समझाया और भरमाया भी है कि जो हाथ की कारीगरी है वे ईश्वर नहीं है। इससे अब केवल इस बात का ही डर नहीं है कि हमारे इस धंधे की प्रतिष्ठा जाती रहेगी, वरन यह कि महान देवी अर्तेमिस का मंदिर तुच्छ समझा जाएगा और जिसे सारे आसिया और जगत पूछता है उसका महत्व भी जाता रहेगा। आप यहाँ पर भी देख सकते हैं कि यहाँ के मंद-, मूर्ति बनाने वाले, है ना, उनका उस उनका भी हाल क्या हो गया, आर्थिक रूप से खराब होने लगा कि भाई ये पौलुस जगह-जगह जाकर जब ऐसे प्रचार कर रहा है, हमारा तो धंधा बंद कर रहा है, लोग मंदिर में जाना बंद कर देंगे, है ना, लोग हमारा पूरे सब जगह में जो हमारा इतना अच्छा बिजनेस चल रहा है तो पूरा हमारा बिजनेस ही बंद कर रहा, क्योंकि इसकी शिक्षाएँ। तो ऐसे कर कर हम वचन में कई जगह में देखते हैं, कई जगह में देखते हैं कि आर्थिक रूप से जो गलत, आर्थिक रूप से बाकी लोगों को नुकसान उन्होंने महसूस किया कि भाई इन मसीह लोगों के कारण हो रहा है, इसलिए प्रभु के लोगों को बहुत सताया जाता था। क्योंकि और ना सिर्फ इतना, आप अगर देखेंगे आगे भी तो कुछ भी देश में कोई बीमारी आ गई, कोई, अ, कुछ भी, अ, स-, अ, ज-, पानी से कुछ नुकसान, नुकसान हो गया, कोई भी बर्बादी होती, हर चीज के प्रति सारा आरोप मसीह लोगों पर ही लगाया जाता था। यानी देश में कुछ भी बुरा घटे उसके जिम्मेदार ये मसीह लोग हैं। और एक स्वर में सब क्या चिल्लाते, इन मसीह लोगों को शेर के आगे डालो, है ना, भूखे शेर के आगे डालो, इनको सजा दो, इनके वजह से सारा जो भी हो रहा है बुरा हो रहा है। मैं, हम जरा रुक कर सोच कर देखें, क्या हम बोलते हैं कि हम वही मसीह लोग हैं जो इस प्रकार से सतावट सहते हुए आए, लेकिन अपने विश्वास में नहीं डगमगाए, दिलेरी से खड़े रहे। हाँ, हम वचन में जब, अ, हम जब आगे जब देखते हैं तो इतना ऐसे और अनेक बहुत से कारणों से मसीह लोगों को सबसे तुच्छ समझा जाता था और सबसे बुरी तरह स-, सताया जाता था। लेकिन आप जानते हैं एक सबसे विचित्र बात क्या थी? इतने दुख और सतावट में जाने पर भी मसीह लोगों की संख्या कम नहीं हो रही थी, बढ़ती जा रही थी, दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही थी। ऐसा क्यों?
एक व्यक्ति क्यों प्रभु के पीछे आ रहा है जब इतना सतावट वो देख रहा है, इतना दुख वो देख रहा है? क्योंकि उन्होंने प्रभु को चख लिया। ये वो खजाना है, ये वो कीमती चीज है जो दुनिया कभी नहीं देख दे सकती है। इतना कीमती है, इतना बहुमूल्य है कि सब झेल लेंगे, जान भी न्योछावर कर देंगे, क्योंकि जिसे प्रभु मिल गया उसे सब मिल गया। आजकल बहुतों को प्रभु का ज्ञान तो है, लेकिन अभी भी वो प्रभु से वंचित है। पहली सदी की कलीसिया ने प्रभु को प्राप्त कर लिया था। आपको मालूम है, आगे जब हम देखते हैं, मैं आपको कुछ बातें और अ, मैं बताना चाहूँगा कि किस प्रकार कलीसिया के आगे के सतावट को जब हम देखते हैं तो ऑफिशियल तरीके से पब्लिकली जो सतावट जो मसीह लोगों पर आया वो नीरो सम्राट के शासन के दौरान आया, जो कि लगभग एडी चौसठ में था। और इस घटना को आप जानते हैं कि नीरो एक नया रोम बनाना चाहता था, लेकिन नया रोम बनाने के लिए उसे पुराना रोम को जलाना था। तो जब उसने पुराने रोम में आग लगा दी तो लोग भड़क भड़क उठे। तो किसी पर तो ये दोष लगाना था कि इसका जिम्मेदार मैं नहीं हूं, तो इन्होंने सोचा चलो मसीह लोगों पर ही इसका आरोप लगा देते हैं कि ये मसीह लोगों का काम है। हाँ, और ऐसे कर कर अब मसीह लोगों को हम सजा देंगे। जो कोई अपने आप को मसीह बोलेगा उन्हें जिंदा जला दिया जाएगा। जो कोई अपने आप को मसीह बोलेगा उन्हें शेरों के आगे डालकर मार डाला जाएगा। आप सोचकर देखिए कितना अन्याय सहते थे मसीह लोग, कितना अन्याय। अगर आप उस घटना को देखेंगे ना, ये अन्याय जब मसीह लोग सह रहे थे ना, ये रो नहीं रहे थे, प्रभु तू बचा। वचन, अ, उस इतिहास को जब आप पढ़ते हैं वहां पर हमें मालूम चलता है मसीह लोग गाना गाते हुए शेरों की मांद में जा, शेरों का आहार बन रहे थे, गाना गाते हुए। जब जिंदा जलाए जा रहे थे वो बचाओ बचाओ नहीं बोल रहे थे, गाना गा रहे थे। आपको मालूम है यहां तक कि रात के समय में नीरो आकर जब इनकी लाशों को दे, देखता था, इनके चेहरे देखकर वो भी हैरान रह जाता था कि देखो वो व्यक्ति हंस रहा है, मरते हुए भी हंसता हुआ गया है। ये ऐसे कौन है मसीह जिन्हें मौत भी डरा ना पाए? ये कौन है जो अन्याय को मुस्कुराते मुस्कुराते गले लगा ले, अन्याय को।
क्या हम वही मसीह हैं? क्या हम वही मसीह हैं? जरा हम अपने आप को देखें। बहुत ज़रूरी है हम उसी पहली सदी की मसीह लोगों की सोच को फिर से धारण कर लें। बहुत ज़रूरी है। बहुत सुख और आराम के पीछे शैतान ने गुमराह कर कर रखा है। हल्के से दुख, समस्याएँ, इच्छाएँ पूर्ति ना होने पर अंदर की जो कड़वाहट आ जाती है, ये तो प्रश्न चिन्ह लगा देती है कि हम वही मसीह लोग हैं या कोई और हैं जो सिर्फ कहने को मसीह है। कितनी बार अन्य जाति लोग मसीह लोगों की तुलना में कई बेहतर दिखते हैं चाल चलन के मुकाबले। क्यों? क्योंकि शायद मसीह लोग भूल गए शुरुआत कैसे हुई थी और वो कैसे शैतान ने बड़ी चालाकी से प्रभु के लोगों की सोच बदल दी। आगे जब हम परमेश्वर, आगे जब हम इसका इतिहास जब देखते हैं तो आपको मालूम है ये रोमी नीरो के शासनकाल में ही पतरस और पौलुस भी मारे गए, ये भी शहीद उसी समय में हुए। फिर ना सिर्फ इतना ही, तीन दशक के बाद रो, अ, डोमिशियन के समय में, रोमी सम्राट डोमिशियन के समय में फिर से सतावट बढ़ने लगा और ये तुर्की तक, इसका पूरे ए, एशिया के उस प्रोविंस तक पूरा इतना फैल गया। इस समय में यूहन्ना, प्रेरित यूहन्ना को पतमुस टापू में भेज दिया गया इफिसुस से निकाल कर, है ना, और वहां पर अंतिपास भी शहीद हुआ। और दूसरी सदी में, दूसरी शताब्दी में, पहले आधे से लेकर तीसरी तक अगर हम ध्यान से देखें, ये ट्राजन के साम्राज्य में, ट्राजन रोमी साम्राज्य ट्रा, ट्राजन के शासनकाल के दौरान में उस समय में भी बहुत सतावट हुआ, जिसमें बहुत से परमेश्वर के आ, संत लोग मारे गए, शहीद हुए। जिस जिस जिसके बाद आपको मालूम है मार्कस ऑरेलियस आया। इग्नेशियस जो चर्च फादर्स में इग्नेशियस जो थे वो इस समय शहीद हुए। उनके बाद मार्कस ऑरेलियस आया, जिनके समय में क्रिश्चियन अपोलोजिस्ट जो मसीह लोगों के पक्ष में बातें रखते थे, डिफेंड करते थे सुसमाचार को, जस्टिन मार्टियर, वो उस समय में शहीद हुए और उस समय बहुत सतावट हुआ। फिर उसके बाद आपको मालूम है डीशियस के समय में, रोमी सम्राट डीशियस के समय में और भी ज्यादा बुरी तरह से प्रभु के लोगों को सताया गया, जो एडी 250 के समय, एडी 250 के टाइम में हुआ। ज, जिसमें होता क्या था कि जो भी दिक्कत रोमी साम्राज्य को अंदर से और बाहर से झेलनी पड़ती थी, उन सब का दोष मसीह लोगों पर लगता था। डिशियस का मानना था कि ये लोग हमारे रोमी देवी देवताओं को पूजा नहीं करते, इसलिए हमें उनका साथ नहीं मिल रहा, इस कारण हमारे साथ बुरा घट रहा है, इसलिए इन सारे मसीहों को सताया जाए, है ना। आपको मैं ऐसे कर कर उसने एक कानून भी निकाला कि लोगों ने हमारे देवी देवताओं की पूजा करनी है, सर्टिफिकेट बनवाना है और सर्टिफिकेट दिखाना है कि हम अपने इस देवी देवताओं के हम पूजा करते हैं कर कर। मसीह लोगों ने बोला, भाई हम तो ये कर नहीं सकते, हम अपने प्रभु का इनकार नहीं कर सकते, हम किसी और की पूजा नहीं कर सकते। जब ऐसी बातें हुई तो आपको मैं उन मसीह लोगों को बुरी तरह प्रताड़ित किया गया। वो तो शुक्र है एडी दो सौ इक्यावन में जुलाई के समय में डीशियस लड़ाई के दौरान मारा गया, तो थोड़ा जाकर मसीह लोगों को थोड़ी राहत मिली। फिर आपको मैं उसके बाद डायोक्लेशियन के समय में आखिरी और और भी खतरनाक सतावट से कलीसिया को गुजरना पड़ा, जो एडी दो तीन सौ तीन के बीच में था, है ना, जिसमें आपको में एक तरीके से पूरा कोशिश किया गया कि मसीहों का नाम निशान दुनिया से मिटा डाले। इतना प्रयास किया गया कि मसीह लोगों का नाम और निशानी मिटा डाले, ऐसा हो कि मसीह लोग किसी को पता ही ना हो कभी होते थे। इतना तक प्रयास किया गया। डायोक्लेशियन ने बोला जितने भी चर्च हैं, डायोक्लेशियन ने बोला जितने भी चर्चेज हैं उनको जला दिया जाए, जितनी भी बाइबलें हैं जला दी जाए, है ना, और जो कोई इस, इस परमेश्वर को मानेगा उन सबको मारा जाए, सताया जाए। ऐसे कर कर आपको मालूम है पूरी तरह से सतावट फैलने लगा। जब तक रोमी सम्राट कॉन्स्टेंटाइन नहीं आया और जब तक पूरा उसके कंट्रोल में नहीं आया, तब तक मसीह लोगों को बुरी तरह तरह से प्रताड़ित किया गया। जब रोम, रोमी सम्राट कॉन्स्टेंटाइन आया, तब जाकर एक राहत मसीह लोगों को मिली। लेकिन आपको मालूम है, सिर्फ इतना ही नहीं, जब रोमन कैथोलिक सबसे बड़ा लीडर बनकर उभरा, रोमन कैथोलिक चर्च, इन्होंने भी सच्चे मसीह लोगों को बुरी तरह से सताया, जितना सता सकते थे। जो भी बाइबल को अनुवाद करेगा, आम लोगों की भाषाओं में कि लोगों को पता चले वचन में लिखा गया है, उनको जिंदा जला दिया जाता था। बाइबल्स को जो भी ट्रांसलेट हो उनको जिंदा जला उन, उन्हें बाइबलों को जला दिया जाता था। अगर पूरा अगर रिकॉर्ड देखा जाए, है ना, इनक्विजिशन जो पूरा अगर एक रिकॉर्ड देखा जाए, लाखों में 19वीं सदी का ही अगर हम हिस्ट्री देखें, 19वीं सदी में हर साल रिकॉर्ड बताता है कि कम से कम हर साल एक लाख मसीह लोग शहीद होते थे। 19वीं सदी की हम बात कर रहे हैं।
कितना ज्यादा सतावट से एक लाख मसीह लोग हर साल शहीद होते थे। इससे हम देख सकते हैं कि यहाँ तक कि रोमन कैथोलिक चर्च के द्वारा भी प्रभु के सच्चे लोगों ने, सच्चे विश्वासियों ने कितना दुख सहा, कितनी प्रताड़नाएँ सही। रोमन कैथोलिक प्रोटेस्टेंट से निकलने तक में कितना दुख सब कुछ सहते हुए बाहर आए। तो ये सारा इतिहास मैंने आपको मोटे-मोटे बातें बताई हैं, ये सारी मोटी-मोटी बातें बताई हैं। अगर आप कलीसिया के इतिहास को जरा खंगाल कर देखेंगे तब मालूम चलेगा कि सही कलीसिया कितने सतावट से गई, कितने दुख से गई। इसलिए प्रभु बोलता है यूहन्ना पंद्रहवां अध्याय में जो हम पढ़ते हैं कि प्रभु बोलता है कि इतने दुख से जब तुम गुजरोगे, एक ही बात जो तुम्हें एक दूसरे से जोड़े रखेगी वो क्या है कि तुम एक दूसरे से प्रेम रखो, क्योंकि ये प्रेम ही उस समय में तुम्हारे लिए एक सबसे बड़ी तसल्ली होगी। एक दूसरे को जब भी मिलते थे सतावट के टाइम में, दिल से मारानाथा बोलते थे, तसल्ली देते थे कि हमारा प्रभु बहुत शीघ्र आ रहा है, हिम्मत मत हार, हिम्मत मत हार। हम अगली क्लास में हम इन आयतों को थोड़ा सा खोल कर देखेंगे कि किन किन कारणों से संसार परमेश्वर के लोगों को स्वीकार नहीं करता। लेकिन हमने कलीसिया का इतिहास हम एक एक को जानना जरूरी है कि जैसा प्रभु ने बोला ऐसे ही सतावट से ये लोग गए, और आज हमें भी यही मंशा धारण कर कर अपने आप को तैयार करना है कि जब सतावट आए हम भी दिलेरी से उसका सामना करने को तैयार हो जाएँ। आइए हम प्रार्थना करते हैं। हमारे स्वर्गीय पिता प्रभु जी, हम आपको धन्यवाद देते हैं। प्रभु, जब आपका वचन हम देख रहे, सीख रहे हैं प्रभु, कलीसिया के इतिहास को हमने देखा किस प्रकार राजनीतिक, धार्मिक, सामाजिक, आर्थिक, हर प्रकार से जब कलीसिया प्रताड़ित की गई, सहती गई, अन्याय को मुस्कुराते हुए गले लगा लिया, इतने दुखों को सहते हुए आगे गए, क्योंकि उन्होंने दुख को की उठाने की मंशा को धारण कर लिया था। पौलुस बोलता है हमें बड़े क्लेशों से गुजरना जरूरी है। प्रभु विनती प्रार्थना करते हैं, सुख आराम और संसारिक बातों में मन लगाने से अपने आप को हटाते हुए प्रभु जी आपके लिए पूर्ण समर्पण के साथ जीवन बिताने के लिए सहायता कर।
दुख उठाने की मंशा को धारण करते हुए आपके लिए जीने के लिए, आपको भाता हुआ जीवन जीने के लिए प्रभु हम प्रत्येक की आप मदद और सहायता करें। धन्यवाद देते हैं आज की संगति के लिए। सभी बातों को हम आपके हाथ में सौंपते हैं। सरादर महिमा केवल हम आपको देते हैं। प्रार्थना प्रभु यीशु मसीह के नाम से हम मांगते हैं। आमीन।